हाई दोस्तों आपका जौन्टी जान की फूड में स्वागत है आज मैं आपको बताने जा रही हूँ चॉकलेट सॉस कैसे बनाए यह बहुत टेस्टी है और बहुत इजी है इसे बनाने के लिए एक पैन में थोड़ा पानी ले लीजे और उसे पहले हम गरम करेंगे मैंने एक ग्लास पानी लिया है अब पांच चमत चीनी डाल दीजे इसमें अब एक आट मिनित रुखिए कि चीनी कल जाए मेरी चीनी अब लगभग कल चुकी है मैं इसमें अब कोको पाउडर डालूँगी मैं इसमें वन एना हाफ टेबल स्पून कोको पाउडर डालूँगी मैंने यूज किया है कैट्बिरी कोको पाउडर बट आप कोई भी कोको पाउडर यूज कर सकते है आपको चॉकलेट सॉस बनाते हुआ ये चीज याद रखना है कि आपको इसको इस तरीके से हिलाते रहना है वरना सॉस जल जाएगा और पैन पे छिपग जाएगा अब मैं इसमें छोटी चमच वनेला एसेंस की डालूंगी इसे इस तरीके से गुमाते रहिए और इसे ठिकिन या गारा होने दीजिए आप इस चॉकलेट सॉस को एक हफ़ते के लिए अपने फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं और आप इससे वनीला आइसक्रीम पे डाल के बना सकते हैं कोई डेजर्ट या फिर ब्राउनी पे या फिर कोई बिस्किट के साथ और ये बहुत टेस्टी लगेगा अब आप देख रहे हैं ये थोड़ा गारा बन रहा है इसकी क्वांटिटी आदी हो चुकी और ये काफी हद तक गारा हो गया है और लगभग तयार है अब मैं एक बोल लेके इसको अपने बोल में ट्रांसफर कर दूँगी आप इसे तुरंट सर्फ कर सकते हैं या फिर फ्रिज में स्टोर भी कर सकते हैं और ये है मेरा चॉकलिट सॉस का यार बहुत टेस्टी है और बहुत ही डिलिशिस है स्पेशली बच्चों को तो बहुत ही पसंद आएगा देखिए कितना घारा बन गया है अब ठंडा होने पे मैं उमीद करती हूँ आपको ये मेरा वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा और अगर आया हो तो प्लीज सब्सक्राइब केईजे बाई